नमस्कार, मैं हूँ राखी जैन। चारों तरफ राज्यसभा चुनाव का शोर है। congress की बाड़ेबंदी हो रही है। भाजपा ने भी अपने विधायकों को होटल में ठहरा दिया है। वोट खरीदे जाने की बात हो रही है, आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं। आखिर ऐसा क्या है राज्यसभा के चुनाव में कि करोड़ों रुपए लेने देने की बात हो रही है और पार्टियों को लोकतंत्र में विधायकों को छुपा कर रखना पड़ रहा है। राज्यसभा चुनाव की हार जीत ऐसा क्या मायने रखती है? आज इस संबंध में बात करते हैं हमारे चैनल हेड और जाने माने राजनीतिक विश्लेषक अनिल लोढ़ा जी से। अनिल जी, स्वागत है आपका स्टूडियो में। अनिल जी, हमारी संसद के दो सदस्य सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। राज्यसभा का चुनाव हर दो साल में आता है, लेकिन चुने हुए सांसद का कार्यकाल छह साल का होता है। आखिर ये क्या गणित है?
देखिए, जब संविधान निर्माताओं ने दोनों सदन बनाए थे तो राज्यसभा को उच्च सदन कहते हैं, लोकसभा को निम्न सदन कहते हैं।
जी।
जैसे House of Lords, House of Commons, अमेरिकी सीनेट और अमेरिकी congress. तो ये जो कि भारत एक बहुल राज्यों वाला, बहुलता वाला, अलग भाषा, अलग संस्कृति वाले बहुत सारे राज्यों का बना हुआ एक राज्य है, देश है, एक राष्ट्र है। इसलिए हर राज्य का प्रतिनिधित्व हो पाए और किसी राज्य में उस पार्टी की सरकार ना हो जिसकी केंद्र में सरकार हो, तो उस राज्य के बहुमत की राय को प्रकट करने वाला, राज्य के हितों की रक्षा करने के लिए, हितों की जानकारी देने के लिए केंद्र में, सदन में कोई आदमी मौजूद रहे, इस उद्देश्य से राज्यों को उनकी संख्या के अनुसार, विधायकों की संख्या के अनुसार राज्यसभा की सीटें दी गई।
जी। जी।
Rajasthan में दस सीटें हैं और एक तिहाई सीटें हर तीन दो साल बाद बदलती है।
जी।
तो कार्यकाल तो छह साल होता है, पर दस में से तीन का कार्यकाल जब खत्म होता है, तीन नए चुने जाते हैं, वो छह साल रहते हैं।
जी।
दो साल बाद अगले तीन बदलते हैं और उसके दो साल बाद अगले चार बदलते हैं, सबका कार्यकाल छह छह साल होता है। तो इसलिए एक बार तीन का चुनाव होता है, फिर एक बार तीन का चुनाव होता है, फिर एक बार चार सदस्यों का चुनाव होता है Rajasthan से।
जी। जी।
और ये चुनाव सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम से होता है, जिसका हम बाद में जिक्र करेंगे।
जी।
तो विधायकों की संख्या के आधार पर प्रथम, द्वितीय और तृतीय वरीयता के मत दिए जाते हैं, जिसका भी जिक्र हम करेंगे। और उसके हिसाब से सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम, एकल संक्रमणीय मत प्रणाली से ये छह साल के लिए सदस्य चुने जाते हैं, लेकिन चुनाव हर दो साल बाद एक तिहाई सदस्यों का होता है। जी,
अगर बीच में किसी कोई सदस्य इस्तीफा दे दे या किसी का निधन हो जाए तो फिर कैसे होता है?
वो बचा हुआ कार्यकाल है, उसके लिए चुना जाता है।
जी।
इसमें जो खास बात है वो ये होती है कि अगर कोई सदस्य ढाई साल बाद किसी का निधन हो गया, जैसे अभी जो ओंकार सिंह लखावत चुनाव लड़ रहे हैं, ये पहले सांसद रहे हैं राज्यसभा के, तो ऐसे ही रहे, बचे हुए समय के लिए चुना जाता फिर आदमी, वो छह साल के लिए नहीं चुना जाता।
जी जी। जी जी।
अगर कार्यकाल दो साल बचा है, मनमोहन सिंह जैसे चुने गए। और इसमें एक बड़ी रोचक बात यह है कि जब मूल सदस्य चुना गया छह साल के लिए, तब तो Rajasthan मान लो bjp की सरकार थी और तीन में तीन या तीन में दो चुन लिए गए, लेकिन जो सदस्य दुनिया से चला गया है, जिसने इस्तीफा दिया, वो था bjp का, पर अब congress सरकार आ गई तो अब एक सदस्य चुना जाएगा और बहुमत congress बात, तो फिर वो दुनिया से गया bjp का सदस्य या इस्तीफा दे के गया bjp का सदस्य राज्यसभा से, और अब चुना जाएगा congress सदस्य।
हम्म।
तो ये ऐसी पलटी भी हो जाती है कि शेष बचे हुए समय के लिए दूसरी पार्टी का आदमी चुना जाता है, कई बार ऐसा भी होता है।
जी जी। अनिल जी, राज्यसभा के चुनाव में जीत हार इतना मायने क्यों रखती है?
देखिए, बहुत सारे विधेयक ऐसे हैं, ट्रेजरी बिल और बहुत सारे विधेयक राज्यसभा में पास कराने जरूरी होते हैं। लोकसभा के बाद राज्यसभा में जब जाता है, राज्यसभा में उस पार्टी का बहुमत हो ये जरूरी नहीं है जो कि लोकसभा में बहुमत रख के देश पे शासन कर रही होती है, क्योंकि यहाँ तो उड़ीसा से अलग पार्टी है, तमिलनाडु से अलग पार्टी है, रीजनल पार्टी है, ममता बनर्जी पार्टी है, और जगह जगह की रीजनल पार्टीज बहुमत में है अपनी विधानसभा में, तो वहाँ से बहुमत में ही आते हैं चुन करके विधायकों के प्रतिनिधि राज्यसभा में।
जी। जी। जी।
तो इसलिए दूसरी दूसरी पार्टियों के लोग मिलकर के अगर उस केंद्र में जो सरकार में है पार्टी उसके साथ नहीं खड़े हैं तो वहां पर बहुमत के अभाव में केंद्र सरकार को कई बार मुंह की खानी पड़ती है, कई बार बिल लौटा देती है राज्यसभा पुनर्विचार के लिए लोकसभा को, काम भी डिले होता है और बहुमत नहीं होने के कारण कई बार सरकारों को शर्मिंदगी उठानी पड़ती है।
हम्म। जी जी। जी। हम्म। जी।
इसलिए राज्यसभा में बहुमत पाने की कोशिश हर वो पार्टी करती है जिसकी केंद्र में सरकार होती है, ताकि उसको वहां पर वो उसको स्मूथ सेलिंग कर सके वहां पर।
जी। जी। राज्यसभा की जो मतदान प्रक्रिया है वो कुछ अलग है, तभी प्रशिक्षण दिया जाता है सभी को। क्या है वो प्रक्रिया?
जैसे तीन सीटों के लिए चुनाव हो रहा है अभी Rajasthan में, हर विधायक तीन वोट दे सकता है।
जी जी। हम्म।
इसको कहते हैं एकल संक्रमणीय मत प्रणाली, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट सिस्टम।
जी।
इसकी फर्स्ट प्रेफरेंस होगी, सेकंड प्रेफरेंस होगी, थर्ड प्रेफरेंस होगी, परंतु एक विधायक का, एक मतदाता का एक ही वोट काउंट होगा एक बार में, ठीक है ना।
जी।
इसका एक सिस्टम है कि इतने मत पाने वाला ही जीत सकता चुनाव।
जी।
तो वो जो फर्स्ट प्रेफरेंस काउंट होती सबसे पहले, उतने वोट जो फार्मूले के अनुसार आने चाहिए उतने वोट अगर नहीं मिलते हैं तो फिर जो लोएस्ट होता है उसको एलिमिनेट करते हैं, और उसके एलिमिनेशन के बाद सेकंड वरीयता उन वोटों की जिसको एलिमिनेट किया गया उनकी सेकंड वरीयता के वोट काउंट होते हैं।
जी। जी।
फिर भी अगर वो जो एक लाइन बनी हुई है जितने वोटों की उसको पार नहीं कर पाता आदमी, तो फिर कोई लोएस्ट होता है।
उसकी सेकंड वरीयता या सेकंड जो वरीयता के वोट काउंट हो गए वो काम नहीं आ रहा तो उसकी थर्ड वरीयता काउंट की जाएगी, ठीक है ना।
जी।
पर एक आदमी का एक ही वोट काउंट होगा। अगर उसकी फर्स्ट वरीयता काम आ गई, निर्णायक हो गई, किसी को जिता दिया उसने, तो उसका दूसरा वोट काम नहीं आएगा, वो वोट फिर अलग रख दिए जाएंगे।
जी। हम्म। तो उसका दूसरा वोट काम नहीं आएगा फिर। जी जी जी।
वोट दूसरा उसी का काम आएगा जिसके पहली वरीयता से दिए गए वोट का प्रत्याशी जीत नहीं रहा है।
व्यक्ति जीता नहीं है। जी।
और तीसरी वरीयता का उसका काम आएगा जब दूसरी वरीयता के वोट से काम आने के बावजूद अगर किसी व्यक्ति को दिया, दिया गया वोट, तो फिर जो लोएस्ट होता है उसके वोट उसको एलिमिनेट करके उसके वोटों की तीसरी वरीयता काउंट होती है।
जी। हम्म। जी जी।
तो तीन सीटों में पहली दूसरी तीसरी वरीयता है, लेकिन तीसरी वरीयता का महत्व उस दिन हो जाता है जब दो कैंडिडेट को बराबर वोट मिले या एक दो से नीचे हो। कई बार पीछे रहने वाला व्यक्ति दूसरी तीसरी वरीयता से आगे आ जाता है और जिसको पहली वरीयता तक ज्यादा वोट मिले लेकिन वो जो लक्ष्य है उस तक नहीं पहुंच पाया, वो, वो हार जाता चुनाव।
जी। जी जी।
ऐसा भी होता है इसमें।
कई बार जो जिस तरीके से एक दो तीन या कुछ भी लिखना है, जो जिसको प्रक्रिया होती है, कोई गलत तरीके से लिख देता है या अलग पेन से लिख देता है तो वो उसमें खराब भी हो जाता है।
देखिए दो उदाहरण सामने हैं।
जी।
हरियाणा में जब सुभाष चंद्रा जीते थे चुनाव, बारह तेरह congress के विधायकों ने लाल रंग की शाही से, लाल रंग के पेन से वोट दे दिया था। आपको वोट उसी तरह देना है, वन वैसा लिखना है जैसा कि मतपत्र में लिखा गया, टू वैसा ही लिखना है जैसा मतपत्र में लिखा गया, थ्री वैसा ही लिखना है जैसा वहां पर अंकित है।
जी।
अगर किसी ने वन के आगे डॉट लगा दिया, टू के आगे डॉट लगा दिया, बहुत से लोगों की आदत है वन लिख के बिंदी लगाने की, वोट इनवैलिड हो जाएगा।
जी। जी जी जी। जी।
इसलिए प्रशिक्षण देना पड़ता है विधायकों को, चुने हुए विधायकों को भी बार बार बताना समझाना पड़ता है।
जी।
बहुत लोगों की आदत होती है वन खींचा और नीचे डंडा खींच दिया, टू खींचा डंडा खींच दिया, कोई गोला बना देता है, टू लिख के सर्किल बना देता, थ्री लिख के सर्किल बना देता है। एनी आइडेंटिफिकेशन जिससे वोट पहचाना जा सके कि मैंने वोट दिया था, ये देख लो मेरा वोट है, वो वोट को निरस्त कर देता है। बिंदी, कोमा, फुल स्टॉप, गोला, सर्किल, नीचे लाइन, डबल लाइन, ये सब वोट को इनवैलिड कर देती है। और वो पेन जो अब प्रेस्क्राइब नहीं है, आपको दिया गया नहीं, उसकी शाही से अगर आपने काम में ले ली, हरी शाही, नीली शाही, कोई और शाही, तो जो शाही का पेन आपको दिया गया उसके अलावा दूसरी शाही काम में तो वोट इनवैलिड हो जाता है।
जी।
हरियाणा में तेरह वोट इनवैलिड हो गए थे और उनकी वजह से ही चुनाव का परिणाम बदल गया था, क्योंकि तेरह कांग्रेसी विधायकों ने लाल रंग की शाही से वोट दे दिया था। तो ये अपने वोट को इनवैलिड करा के किसी हारते को जिताने का भी एक तरीका है।
जी। जी।
जी,
ये गुप्त मतदान होता है लेकिन फिर भी दिखाते हैं लोग।
इसमें कानून यह है कि congress का प्रत्याशी किसी को नॉमिनेट करता है, मान लो मुख्य सचेतक को नॉमिनेट किया Rajasthan में महेश जोशी हो सकते हैं, वहां बैठे होंगे।
जी। जी।
bjp हो सकता है उपनेता को, राजेंद्र राठौड़ को, जो पॉलिटिकली शार्प होता है, जिसकी पकड़ होती है इलेक्शनरिंग पे, उसको बैठाते हैं।
जी। जी।
तो अपनी पार्टी के जो प्रतिनिधि वहां बैठा है चुनाव में पर्यवेक्षक या चुनाव में नुमाइंदा बन के प्रत्याशियों का, उसको वोट आप दिखा सकते हो।
जी।
आपने वन टू थ्री जैसा आपने वोट दिया जो भी, वो congress के विधायक वोट देकर congress के नुमाइंदे को दिखा सकते हैं, bjp के विधायक bjp के विधायक को नुमाइंदे को दिखा सकते हैं वोट। निर्दलियों को किसी को वोट दिखाने की जरूरत नहीं है। बीटीपी पार्टी Rajasthan में या सीपीएम है, वो वोट अगर देते हैं तो उनको किसी को दिखाने की जरूरत नहीं है। अगर
वो दिखाना चाहें तो?
नहीं वो दिखाना चाहें तो मैं समझता हूं कि शायद वो वोट इनवैलिड हो जाएगा, जैसा गुजरात में हुआ था।
जी।
गुजरात में आपको ध्यान है अहमद पटेल के समय सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया था और चुनाव आयोग तक मामला गया था, पूरी रात गहमा गहमी चली थी।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी।
वो ये था कि जिसने congress के विधायक ने bjp को वोट दिया था उसने congress को तो दिखाया ही कि देख मैं ये कर रहा हूं, bjp को दिखा दिया, bjp को दिखाने के लिए अधिकृत नहीं था।
हम्म। जी। जी जी।
तो जैसे ही वोट दिखाया, वोट की सीक्रेसी लीक हो गई और नियम विरुद्ध होने के कारण वो वोट निरस्त हो गया।
जी।
उसकी वजह से चुनाव परिणाम बदल गया गुजरात में।
जी जी।
तो आप केवल उसी जिस पार्टी को आप बिलोंग करते हो उसी पार्टी के प्रत्याशी के नुमाइंदे को वोट दिखा सकते हो।
जी।
तो ये एक तरीका है। और अगर आपने दूसरे को दिखा दिया, आप सबोटाज कर रहे हो, आप दल द्रोह कर रहे हो और दल द्रोह करके अपनी पार्टी वालों को दिखाओ ना दिखाओ दूसरी पार्टी वालों को दिखा रहे हो, तो वो वोट आपका इनवैलिड हो जाएगा और इसको व्हिप का उल्लंघन भी माना जाएगा।
जी। जी। हम्म। जी। जी।
जी।
तो कुल मिला के पुख्ता व्यवस्था है कि अगर कोई अपनी पार्टी को अगर धोखा भी देना चाहे तो जो व्यक्ति ऑथेंटिक वहां पे खड़ा है उसको वोट दिखाना जरूरी होता ही है। अगर बाई चांस मेरे मन में नहीं है पार्टी को वोट देना, मैं अपने एक के आगे मैं बिंदी लगा दूं तो वोट इनवैलिड हो जाएगा।
बिंदी लगा दें, गोला लगा दें, कोमा लगा दें, नीचे डंडा खींच दें, ऊपर डंडा खींच दें, कुछ भी कर दें, एनी आइडेंटिफिकेशन जो आपके वोट को रिवील कर दे, आपने किसको वोट दिया ये बात सार्वजनिक कर दे, वो वोट को निरस्त कर देगा।
जी। जी जी। जी। राज्यसभा चुनाव के समय जो पूरी प्रक्रिया है उसमें कोई भी विधायक अगर कुछ गलत हरकत करता है तो क्या उसकी विधानसभा सदस्यता भी जा सकती है क्या?
जी, वैसे कानून तो ये है कि चीफ विप जो विप जारी करता है उसके विप का उल्लंघन करने पर चीफ विप पार्टी का नेता शिकायत कर सकता है विधानसभा अध्यक्ष के पास।
जी।
अभी विधानसभा अध्यक्ष को फैसला लेना होता है कि ये विप का उल्लंघन दल बदल कानून की श्रेणी में आता है या नहीं आता है, और ये विधानसभा अध्यक्ष का विवेकाधिकार है कि वो इसे दलद्रोह माने, दल बदल माने या ना माने, ये विधानसभा अध्यक्ष को तय करना होता है।
जी। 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 चलिए अनिल जी से बातचीत जारी रखेंगे, जानेंगे Rajasthan में जो चुनाव होने हैं उनका गणित क्या कहता है। फिलहाल लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
अनिल जी, Rajasthan में जो चुनाव होने हैं, कितनी सीटों के लिए हो रहे हैं और क्या गणित कह रहा है इसका?
दस राज्यसभा की सीटें इस बार तीन पर चुनाव हो रहे हैं। इस बार तीन की बारी है। दो बार तीन तीन सीटों पर होते हैं, जैसा मैंने पहले बताया था, और एक बार चार सीट पर होते हैं।
जी।
तो तीन सीटों पर जब चुनाव हो रहे हैं और 200 हमारे विधायक हैं,
जी।
इसका एक फार्मूला गणित है, जीत का गणित, वो मैं आपको बताना चाहता हूं। कुल विधायकों की संख्या बटे कुल सीटों की संख्या प्लस वन और इसका नतीजा इसमें प्लस वन।
जी। जी।
दो सौ बटे थ्री प्लस वन यानी दो सौ बटे चार और प्लस वन यानी कि दो सौ बटे चार का मतलब पचास और प्लस वन, इक्यावन वोट जिसको मिलेंगे वो जीतेगा।
जी। जी। जी।
प्रथम वरीयता के इक्यावन जिसको मिल जाएंगे वो जीत जाएगा।
जी।
और अगर प्रथम वरीयता में किसी को भी इक्यावन नहीं मिलते, मान लो, या एक को मिल जाते हैं, बाकी दो को नहीं मिलते हैं, तो जो नीचे लोएस्ट होगा जिसको सबसे कम वोट मिलेंगे तो वो एलिमिनेट हो जाएगा और उसकी सेकंड प्रेफरेंस किसी को दी जाएगी।
जी। जी।
अब यहाँ केस क्या है, डिफरेंट है।
जी।
यहाँ पर दो कैंडिडेट congress के, दो bjp के हैं, तो जो लोएस्ट, अगर मान लो इक्यावन इक्यावन नहीं मिलते, एक को मिलते हैं बाकी दो को नहीं मिलते, एक मिनट के लिए मान लें हम, कोई वजह हो जाए, तो भी जो लोएस्ट एलिमिनेट होगा उसके बाद दो ही बचेंगे, इसलिए दो, दो स्वतः जीते हुए मान लिए जाएंगे।
जी।
ठीक है ना। इसलिए फिर तीन ही रह जाएंगे मैदान में, एक जीत गया डिक्लेयर हो गया, दो रह गए मैदान में, दो ही सीटें बची है, इसलिए वो जीत जाएंगे।
जी।
मैं ये बताना चाहता हूं कि 200 बटे तीन प्लस एक यानी 200 बटे चार प्लस वन, तीन विधायक, तीन सदस्यों को चुना जाना है, तो इक्यावन प्रथम वरीयता के वोट जिस पार्टी के कैंडिडेट को मिल जाएंगे, सबसे पहले सबसे पहले प्रथम वरीयता के वोट गिने जाते हैं सभी 200 विधायकों के।
जी।
और मैंने जैसा पहले बताया कि जिस तरह वन लिखना है उसी तरह वन लिखना है, जिस तरह टू लिखना है उसी तरह टू लिखना है।
जी।
अगर किसी ने भी कोई आइडेंटिफिकेशन ऐसा लिख दिया तो वोट निरस्त हो जाएंगे और ऐसे निरस्त वोट काउंट नहीं होंगे।
जी।
ठीक है ना, तो इक्यावन प्रथम वरीयता के वोट मान लो एक्स को मिल गए, congress की या bjp किसी को भी, दोनों पार्टी के एक एक आदमी को मिल गए, या तीन को मिल गए तो कोई बात ही नहीं फिर तो।
बिल्कुल। जी।
ठीक है ना। ऐसे लोग एक या दो या तीन प्रत्याशी अलग हो जाएंगे तो चौथा प्रत्याशी अपने आप ही एलिमिनेट हो जाएगा।
जी।
ठीक है ना, और तीन मान लिए जाएंगे। अगर यहां प्रत्याशी पांच छह सात होते तो लोएस्ट वोट प्राप्त करने वाले को एलिमिनेट किया था उसके वोटों की सेकंड प्रेफरेंस को काउंट किया जाता।
जी। जी।
याद रहे, ध्यान रहे इस बात का कि अगर पहली वरीयता के जिसको इक्यावन वोट मिल गए उन इक्यावन वोटों को अलग कर दिया जाएगा। उन वोटों की सेकंड और थर्ड प्रायोरिटी काउंट कभी नहीं की जाएगी।
नहीं की जाएगी। जी।
एक आदमी का एक ही वोट काउंट होगा, देगा वो तीन vote, first preference, second preference, third preference, but एक बार में एक वोट काउंट होगा और उस वोट से अगर निर्णय निकल गया, जीत गया कोई प्रत्याशी, तो वो वोट बाहर, उस वोट की सेकंड थर्ड प्राथमिकता काउंट नहीं की जाएगी।
जी। नहीं की जाएगी। जी।
सेकंड और थर्ड प्राथमिकता उसी प्रत्याशी की काउंट होती है जो लोएस्ट पे होता है, उसे एलिमिनेट करते चले जाते हैं। फिर अगर सेकंड थर्ड के बावजूद भी मतलब दस पांच प्रत्याशी होते और सेकंड नौवां आठवां ऐसे अलग होते आते, तो एक एक करके लोएस्ट को अलग करते आते हैं और जिसको फिर इक्यावन मिलते जाएंगे वो जीता हुआ घोषित होता जाएगा।
जी। जी।
लेकिन यहाँ तो चार ही हैं, तो जो चौथा है एलिमिनेट होते ही बाहर, तो तीन जीत गए।
जी जी।
अब इस गणित में खास बात यह है कि congress के पास 107 तो खुद के विधायक हैं, खुद के पास है, यानी कि एक लोकदल के हैं और एक सौ छह बीएसपी से आए हुए मिले हुए सौ खुद के, 107 विधायक तो पार्टी के साथ वैसे ही हैं, और 13 हैं congress के पास निर्दलियों का समर्थन पूरा का पूरा
जी। बिल्कुल। जी। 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 जी।
120, और बीटीपी और इसको जोड़ लें सीपीएम को,
जी।
तो ये congress के पास 125 का आंकड़ा बन रहा कुल इस वक्त।
जी। हम्म।
इस वक्त 124 125 का आंकड़ा बन रहा है congress के पास में।
जी।
और लगता नहीं है कि congress में कोई अब फूट होगी, दलद्रोह करेंगे लोग, सबोटेज करेंगे लोग, क्रॉस वोटिंग करेंगे लोग, मुझे अब नहीं लग रहा।
जी।
इतना सारा डैमेज कंट्रोल किया गया है, इतना सारा मान मनवार हुई है, विधायकों से उनका मन लिया गया, उनकी समस्याएं पूछी गई, खुद मुख्यमंत्री उनके कैंप में रहे लगातार, वहीं सोए, और कोई छोटे मोटे गिले शिकवे किसी के थे वो भी सुने गए, दुख की दूर किए गए।
हम्म। जी। जी। जी।
तो हालांकि congress के पास 23 वोट फालतू है, उसे इक्यावन इक्यावन एक सौ दो वोट चाहिए एक्स्ट्रा है, मतलब फालतू का मतलब फालतू नहीं है, फालतू तो कुछ भी नहीं होता, अतिरिक्त है।
जी। अतिरिक्त हैं। जी।
लेकिन फिर भी congress ने एहतियात बरता। bjp के पास 75 वोट है, बहत्तर खुद के और 3 hanuman beniwal की पार्टी के।
जी।
उसे कायदे से चौथा प्रत्याशी खड़ा करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए थी, दूसरा प्रत्याशी मतलब उनका खुद का, लेकिन उन्होंने की है और ओंकार सिंह लखावत को खड़ा कर दिया।
जी। जी।
पहले राज्यसभा के मेंबर थे, पहला कैंडिडेट, पहली चॉइस उनकी राजेंद्र गहलोत है।
जी।
इक्यावन प्रथम वरीयता के वोट वो राजेंद्र गहलोत को देंगे, ये पार्टी का फैसला जब तक मेरी जानकारी है।
जी। जी।
और बचे हुए उनके 24 वोट जो हैं वो प्रथम वरीयता के ओंकार सिंह लखावत को दिए जाएंगे, ऐसा मुझे पता लगा है।
जी।
24 वोट के बाद अगर वो 23 वोट भी सारे ले जाएं एक्स्ट्रा जो congress के पास हैं, तो भी वो जीत नहीं सकते, क्योंकि वो 47 पर होंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे।
हम्म। जी।
तो उनकी जीत की संभावना तब है जब congress के दूसरे प्रत्याशी को इक्यावन वोट ना मिले और ओंकार सिंह लखावत को या राजेंद्र गहलोत को, मान लो उनमें भी कोई सपोर्टेज हो जाए, We can't say, जो भी bjp का जो कैंडिडेट है उसको सैंतालीस से ज्यादा वोट मिल जाए, उससे एक वोट ज्यादा मिल जाए, अड़तालीस, पचास, उनपचास, पचास जो भी है, congress की सेकंड कैंडिडेट से एक वोट ज्यादा मिले चौथे कैंडिडेट को, तो ही उसकी कंसिडरेशन में रहने की उम्मीद है, जो कि मुझे कहीं दूर दूर तक नहीं लगता कि ऐसा हो सकता है।
जी। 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 जी।
congress के दोनों प्रत्याशी आज की स्थिति में इक्यावन इक्यावन वोट से जीतने की स्थिति में, एक्स्ट्रा वोट भी आएंगे उनके पास में जो उन्हीं को मिलेंगे।
जी।
सेफर साइड में congress चलेगी। केसी वेणुगोपाल राष्ट्रीय महासचिव हैं, देश के बड़े नेता हैं, congress के बड़ा ओहदा है उनके पास में, उन्हें इक्यावन वोट के अलावा भी कम से कम दस वोट और दिए जाएंगे, मुझे ऐसा लगता है।
जी। जी।
और इतने ही वोट नीरज डांगी को भी मिल सकते हैं अगर कोई सबोटेज, जिसकी कि बार बार ढोल भी पीटा जा रहा है, कहा भी जा रहा है, हॉर्स ट्रेडिंग होगी, हॉर्स ट्रेडिंग की कोशिश हो रही है।
जी। जी। जी।
अब मुझे उसकी उम्मीद बिल्कुल नहीं लग रही, कोई आशंका नहीं है ऐसी दल बदल दल द्रोह जैसी, लेकिन होता है तो भी congress बहुत कंफर्टेबल पोजीशन में है, क्योंकि bjp के दूसरे प्रत्याशी को बड़ा मार्जिन है जीत के इक्यावन वोट लाने के लिए, बड़ा मार्जिन है, या congress के सेकंड प्रत्याशी से एक वोट ज्यादा लाने के लिए।
जी। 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 जी।
वो इतनी बड़ी, इतना बड़ा दरिया पार करना आसान नहीं है।
जी।
जी
अनिल जी, आपने कहा आशंका दूर हो गई, लेकिन जो हलचल मची है इसके क्या दूरगामी परिणाम हो सकते हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने कर्नाटक में सरकार गिराई,
जी।
सफल हो गए। मध्य प्रदेश में सरकार गिराई, सफल हो गए। अब वो Rajasthan को एक बार अटेम्प्ट करके देखना चाहते हैं। उन्होंने ठहरी हुई झील में कंकड़ डालकर लहरें गिनी है कि कभी हम कोशिश करें Rajasthan में तो कौन-कौन लोग हैं जो उछल के हमारे पास आते हैं, कौन-कौन है जो मैनेजेबल हैं, कौन-कौन है जो इस भाड़ को फोड़ सकते हैं।
जी। जी। हम्म।
आ, कहते हैं ना, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, तो वो ऐसा देखना है कितने चने हैं, तो कितने चने ये गिनना चाह रहे थे वो।
जी।
मेरे को लगता नहीं है कि वो राज्यसभा चुनाव में दो सीट जीतने की उनकी कोई सीरियस मंशा थी, और जो प्रत्याशी उन्होंने खड़े किए उसमें भी ऐसा नहीं लग रहा है कि कोई आ, उनका पार्टी का स्थानीय नेतृत्व, Rajasthan का नेतृत्व है, वो कोई चाह रहा होगा कि दूसरे प्रत्याशी को जीत मिल जाए या जीत के लिए कोई प्रयास संभव हो सके।
जी। जी।
लेकिन उन्होंने इस बहाने से congress के भीतर लहरें गिनने का काम किया है कि सचिन पायलट या दूसरे मंत्री या तीसरे मंत्री या चौथे मंत्री या कि कौन जिनको मंत्री पद नहीं मिला, बड़े दिग्गज थे congress में, उनमें कौन-कौन
जी।
विद्रोह के स्वर कौन कौन मैनेजेबल है ये संकेत देता है, ताकि छः महीने बाद, आठ महीने बाद, साल भर बाद कभी भाजपा आला कमान कोशिश करे, एफर्ट करे Rajasthan में सरकार गिराने का, अगर करे तो, क्योंकि वो कर सकते हैं कभी भी, कर्नाटक में किया, मध्य प्रदेश में किया तो कोई आश्चर्य की बात नहीं है।
जी। जी।
तो कितने लोग, क्या उतने लोग साथ आ जाएंगे कि सरकार गिराना संभव हो? वो ये भी कर सकते हैं सब इस्तीफा दे दो, और इस्तीफा दे के तो उनको पच्चीस आदमियों को इस्तीफा दिलाना पड़ेगा और उसके बाद भी बहुमत नहीं होगा उनका, क्योंकि बचे हुए संख्या में भी बहुमत चाहिए तो वो congress पास रहेगा।
जी। जी। जी।
तो बड़ी संख्या है जिनसे इस्तीफा दिलाना पड़ेगा। तो ये एक पक्ष दल बदल कानून लागू होता है, वन थर्ड अलग होना जरूरी है, वो सब जो कानून कायदे हैं उसे देखते हुए बहुत मुश्किल है, लगभग असंभव है Rajasthan में सरकार को गिराना।
जी।
लेकिन चूंकि दिल्ली में जो लोग बैठे हैं वो राजनीति के चाणक्य हैं, माहिर हैं, हर तरह से। गुजरात में उन्होंने जैसा किया, जैसा उन्होंने राज्यसभा चुनाव में गुजरात में किया, जैसा उन्होंने कर्नाटक में किया, मध्य प्रदेश में किया, कोई भी गेम प्लान हो सकता है, कभी भी किया जा सकता है।
जी।
उस दृष्टि से congress के अंदर कमजोर कड़ी कौन है, वो कमजोर कड़ी देखने की कोशिश हुई है।
जी।
मैं नहीं समझता कि इस राज्यसभा में चुनाव में कोई नतीजा वर्तमान सत्तारूढ़ पार्टी congress जो Rajasthan में है उसकी जीत पर कोई प्रश्नवाचक चिन्ह लगा सकता है, मुझे ऐसा लगता नहीं है।
जी। जी।
उसे दो सीटें मिलेंगी, दो सीटों पर ही उन्होंने प्रत्याशी उतारे।
जी। जी चलिए, धन्यवाद अनिल जी, समय इतना ही है। राज्यसभा के रण में आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।